मोधी जी ने सत्ता में आने के बाद एक बात कही थी न खाऊंगा न खाने दूंगा और नौ साल में मोधी जी ने विवस्था को बदल दिया और एक जमाने में राजु गांधी कहते थे मैं दिल्ली से एक रुपईया भेशता हो तो राजस्तान के आखरी आदमी तक पंदरा पैसे पोश्थे है पचासी पैसे विवस्था खा जाती है मोधी जी ने काम मेरे राज में नहीं चलेगा एक रुपईया भेशूंगा तो राजस्तान के आखरी आदमी तक पूरा एक रुपईया पहुचेगा और देखिए कि आश्चरिय मोधी जी ने कर दिया अरे दिल्ली से मोधी जी पटन दबाते है और किसानों के खातों में पैसा आता है मोधी जी पटन दबाते है महिलाओं के खातों में पैसा आता है मोधी जी पटन दबाते है मजदूरों के खातों में पैसा आता है अब कोई दलाल नहीं, कोई बिचोलिया नहीं कोई एक पैसा आपका लूट नहीं सकता ये मुदी जीने करके दिखाया और देश का पैसा बचा तो देश की अर्थविवस्ता दुनिया की पाचवी सबसे बड़ी अर्थविवस्ता बनी और जब अर्थविवस्ता बड़ी बनती है तो उसमें रोजगार दिर्मान होता है अर्थविवस्ता बड़ी होती है सडके बनती है, रेलवे बनती है पुलिया बनता है, पीने का पानी मिलता है घर मिलते है अर्थ्वेवस्ता जब बड़ी होती है तो लोगों के जीवन में परिवर्टन आता है अब हम पाच्वे नमबर पर है और अब की बार मूदी जी को वोड़ दोगे तो भारत तिसरे नमबर पर पहुझेगा तिसरे नमबर पर